दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. अभी के लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे। आपको मालूम होगा कि कोई भी जानकारी होती है, सबसे पहले मैं आप तक पहुंचाने का प्रयास करता हूं, समझाने का प्रयास करता हूं। देखिए, जानकारी की क्वालिटी होनी चाहिए। मैं क्वालिटी और कंटेंट पर विश्वास करता हूं। अगर मैं सही जानकारी आपको दूंगा तो आप हम पर विश्वास करेंगे। इसलिए मैं कहता हूं, सच्ची, निष्पक्ष, सटीक पत्रकारिता को अगर आप सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं, ऑल पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो सही सही वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी। बशर्ते यह आपकी ईमानदारी पर निर्भर करता है कि आप सच्ची पत्रकारिता को सपोर्ट करते हैं या नहीं। अगर करते हैं तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। हर एक खबर निष्पक्षता के साथ बताऊंगा। वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, स्किप मत करिए। कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा एई भर्ती को लेकर। Graduate engineering student welfare association ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष संजय श्रीनेत को ईमेल भेजकर सहायक अभियंता यानी कि एई की नई भर्ती जारी करने का अनुरोध किया है। एसोसिएशन के अध्यक्ष दीपक सिंह का कहना है कि वर्तमान में प्रदेश के अभियंत्रण विभागों एवं निगमों में सीधी भर्ती के सहायक अभियंताओं के पद काफ़ी संख्या में रिक्त हैं। इन पदों पर भर्ती होनी चाहिए। दोस्तों, इसकी चर्चा लंबे समय से चल रही थी और मेरे द्वारा आपको बताया गया है कि यह भर्ती जो है जुलाई के बाद आ सकती है, जून जुलाई के बाद आ सकती है। तो अगर आप ये भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो आप ये भर्ती की तैयारी करते रहिए, अवश्य आपको यह भर्ती देखने को मिलेगी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा एक परिणाम जारी किया गया था, आपको मालूम होगा। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी के 611 पदों पर सीधी भर्ती के लिए 8 जनवरी 2023 को हुई स्क्रीनिंग परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया है। इसमें एक हज़ार अट्ठावन अभ्यर्थी सफल हुए हैं। अब बात करेंगे ओपीएस को लेकर। ओपीएस सबसे बड़ा मुद्दा है और दर्दनाक कहानी सुनकर दिल दहल जाता है। आपको मालूम होगा कि ओपीएस को बुढ़ापे की लाठी क्यों कहा जाता है। अगर आपका सत्तर हज़ार वेतन है तो कम से कम आपको अट्ठारह से बाईस हज़ार रुपया कम से कम पेंशन मिलेगा। लेकिन एनपीएस की बात करें, जो भाजपा चाहती है, भाजपा सरकार जिसमें संशोधन करना चाहती है, भाजपा सरकार जिसके पक्षधर में है, वह है एनपीएस। एनपीएस में क्या होता है, अब मैं आपको कटिंग दिखाना चाहता हूं एक, आप अपनी स्क्रीन पर देखिए। सत्तर हज़ार था वेतन, सात सौ रुपये मिल रहा है पेंशन। बताइए, मंथली अगर आपको सात सौ रुपये पेंशन दिया जाए तो क्या होगा? क्या आप इससे अपना भरण पोषण कर सकते हैं या इसे आप बुढ़ापे की लाठी कह सकते हैं? कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों, क्योंकि सच्चाई आप तक पहुंचाना मेरा काम है और सच्चाई पहुंचाता रहूंगा। तो क्या ओपीएस ज़रूरी है या एनपीएस ज़रूरी है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। लोगों को अपनी प्रतिक्रिया देकर उनके विचार को सुनने का प्रयास करें। जब आप कमेंट बॉक्स में कुछ लिखेंगे तो आपके कमेंट पर रिप्लाई ज़रूर आएगा।
अगली अपडेट है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती बताइए कैसे आ जाएगी, यह भी एक सवाल बन रहा है। सवाल प्रतियोगी छात्र पूछ रहे हैं, प्रशिक्षु पूछ रहे हैं। क्यों पूछ रहे हैं आपको बता दें, जिले के 1617 परिषदीय स्कूलों में पढ़ने वाले करीब तैंतीस हजार नौनिहालों को इस बार बिना रिपोर्ट कार्ड के मौखिक रिजल्ट बता दिया जाएगा। इसके पीछे बजट की समस्या आड़े आ रही है। कहते हैं कि uttar pradesh में तो पैसों की कमी नहीं है, uttar pradesh में विकास हो रहा, भैया बिना पैसे के विकास कैसे होगा? जब रिजल्ट बांटने का पैसा नहीं है तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती कैसे देंगे? यह भी एक सवाल उठ रहा है। तो आप लोग खुद सोच सकते हैं कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती क्यों नहीं आ रही है शिक्षकों के पद रिक्त होने के बावजूद, जबकि अखिलेश यादव ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, अखिलेश यादव की मैं बात कर रहा हूं जो कि सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और पूर्व सीएम हैं, आपको मालूम होना चाहिए, उन्होंने कहा कि 8000 ऐसे स्कूल हैं जहां पर शिक्षकों की भारी कमी है। तो जब तैंतीस हज़ार परिषदीय बच्चों के रिजल्ट में बजट रोड़ा बन रहा है, रिजल्ट नहीं दे पा रहे हैं, मौखिक बता रहे हैं, तो आखिरकार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती कैसे करेंगे और वेतन कहां से देंगे? यह भी सवाल तो आप सोच सकते हैं, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। अब हम बात करेंगे अगली एक और महत्वपूर्ण खबर के बारे में। एक अप्रैल से पान मसाला पर इक्यावन और सिगरेट पर सौ प्रतिशत जीएसटी सेशन का शुरुआत किया जा रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो सेस होगा, अब जितने गुटखा खाने वाले हैं उनको एक बड़ा झटका लगा है। केंद्र सरकार ने पान मसाला, सिगरेट और तंबाकू के अन्य उत्पादों पर जीएसटी कम, कंपनसेशन सेस अधिकतम दर से लागू करने का फैसला किया गया है। यह अधिकतम सेस इन उत्पादों के खुदरा बिक्री मूल्य के आधार पर वसूला जाएगा। जीएसटी कंपनसेशन सेस की यह अधिकतम सीमा शुक्रवार को लोकसभा में पारित वित्त विधेयक 2023 में संशोधन के जरिए तय की गई है। यह संशोधन एक अप्रैल 2023 से लागू हो जाएगा। तो एक अप्रैल 2023 से बड़ा झटका लगेगा। तो आप सोच सकते हैं क्या-क्या हो रहा है, झटके पे झटका, झटके पे झटका। चलिए अब बात करेंगे सिया पीजी कॉलेज के बारे में। सिया पीजी कॉलेज में सत्र 2023-24 से यूजी और पीजी में छः नए कोर्सों में दाखिले के लिए जाएंगे। आपको बताने के लिए मैं आतुर हूँ, खुश भी हूँ कि प्रति सेमेस्टर फीस डिक्लेयर कर दिया गया है। अब मास कम्युनिकेशन की अगर बात करें तो पंद्रह हज़ार रुपये फीस किया गया है। बीसीए कंप्यूटर एप्लीकेशन की बात करें तो पच्चीस हज़ार रुपये फीस किया गया है।
एमए एजुकेशन की बात करें तो पंद्रह हज़ार और एमए पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो बारह हज़ार, एमए हिस्ट्री की बात करें तो बारह हज़ार, BA journalism and mass communication के बारे में बताया हूँ कि पंद्रह हज़ार, एलएलबी पाँच वर्षीय ऑनर्स कोर्स की बात करें तो पच्चीस हज़ार रुपये फीस तय किए गए हैं। तो इसके संबंध में जानकारी आप पूरा कलेक्ट कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे धांधली को लेकर। भाई भैया, धांधली बहुत बड़ी समस्या है uttar pradesh में। पांच राज्य टॉप मोस्ट लिस्ट में हैं। पांच राज्य कौन कौन से हैं जान लीजिए। चार राज्य तो टॉप मोस्ट में, पांच राज्य में एक राज्य और शामिल कर दिया गया है। सबसे नंबर एक पर चल रहा है uttar pradesh धांधली के मामले में, पेपर लीक घटना भ्रष्टाचार के मामले में, भर्तियों में, जैसा कि आरोप प्रतियोगी छात्रों के द्वारा लगाया जा रहा है। दूसरे नंबर पर है उत्तराखंड, तीसरे नंबर पर राजस्थान, चौथे नंबर पर बिहार, पांचवें नंबर पर हरियाणा। तो इन पांच राज्यों में धांधली खूब होती है भर्तियों में, आवाज़ उठाने पर आवाज़ को दबाने का प्रयास किया जाता है। यह सत्य है। कहीं कहीं कार्रवाई होती है, कहीं कहीं तो धांधली हो जाएगा, नियुक्ति पत्र भी वितरित कर देंगे, कुछ कार्रवाई नहीं होती, आपको मालूम होगा। तो uttar pradesh civil court staff centralise recruitment 2022-23 की टाइपिंग परीक्षा के दौरान शनिवार को झलवा स्थित शंभूनाथ इंजीनियरिंग कॉलेज में सात मुन्ना भाई पकड़े गए, या सभी दूसरे की जगह परीक्षा दे रहे थे। बताइए, इस तरह की घटनाएं सामने आती रहती हैं। अब हम बात करेंगे भर्ती प्रक्रिया की अवधि को लेकर uppsc से मांग की गई। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं, कार्मिक एवं प्रशिक्षण मामलों की स्थायी संसदीय समिति ने कहा कि सिविल सेवा भर्ती की पंद्रह महीने लंबी प्रक्रिया से उम्मीदवारों का समय बर्बाद हो जाता है। इसके साथ ही उनके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। समिति ने संघ लोक सेवा आयोग को सिविल सेवा भर्ती प्रक्रिया की अवधि को कम करने के लिए कहा है। उनसे अपनी नवीनतम रिपोर्ट में uppsc से यह भी कहा गया है कि वह उन कारणों का पता लगाएं जिनकी वजह से सिविल सेवा की परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों की संख्या कम हो रही है। तो अब देखना होगा इस पर क्या जवाब आता है। वैसे कारण अभी तो पता नहीं है, आगे जो भी होगा अपडेट मैं आपको ज़रूर दूंगा। अब बात करेंगे uttar pradesh लोक सेवा आयोग की, बात करेंगे लोअर पीसीएस की भर्ती को लेकर। uppsc से जाने के बाद लोअर की भर्तियां फंसी हैं, ओवरएज हो रहे अभ्यर्थी मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर मांग की गई है uppsc को फिर से भर्ती का जिम्मा सौंप दिया जाए। लेकिन अभी इस पर मैं एक स्पष्ट वीडियो बनाऊंगा, इसके बारे में पूरा विस्तार से तो नहीं बताऊंगा, लेकिन इतना कहूंगा कि हाँ, uttar pradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में भर्ती आने से लोअर की भर्ती में बहुत ज़्यादा डिले होता है और समय से भर्ती नहीं आ पाती। यह पूर्ण सत्य है, इसको कोई झुठला नहीं सकता है। लेकिन इस पर विस्तार से जानकारी अगर आपको चाहिए तो अगले वीडियो का आपको इंतजार करना पड़ेगा। तो सही सटीक जानकारी के लिए आप हमसे जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।